अवैध निर्माण जगह जगह हो रहा है। नगर निगम और JDA के अधिकारियों की नजर के सामने नियमों की धज्जियां उड़ाई जा रही हैं। यह अवैध रूप से बनाई जा रही बहुमंजिला इमारत जिसकी तस्वीर अब आप देखेंगे, वो सांगानेर इलाके के जोन नौ में बॉम्बे अस्पताल के ठीक सामने बनाई जा रही है। ये बहुमंजिला इमारत बिना किसी सुरक्षा के नियमों का पालन किए बन रही है। ये तो जाहिर है कि लोग संबंधित निर्माण की शिकायत लेकर विभाग के अधिकारियों के पास पहुंचते हैं, लेकिन विभाग ने महज कागजी कार्रवाई करने का आदेश जारी कर इसको टाल दिया। एनडीटीवी के पास वो दस्तावेज भी हैं जिन पर लोगों की शिकायत के बाद विभाग के अधिकारियों ने तीन महीने पहले नोटिस जारी कर महज खानापूर्ति कर दी थी। विभाग की अनदेखी के कारण अवैध निर्माण धरातल पर बिना किसी रोक टोक के जारी है। महल योजना के पास बन रहे कमर्शियल कॉम्प्लेक्स महज एक उदाहरण है। शहर में ऐसे कई इलाके हैं, ऐसी कई तस्वीरें हैं जहां पर अवैध निर्माण हो रहा है अधिकारियों की सुस्ती के कारण। हाल ही में अवैध निर्माण के चलते वार्ड बयालीस में एक, मैंने अभी जिक्र भी किया इसका कि गोवंश जब उसकी मृत्यु हुई, उसकी घटना के बाद काफी हल्ला मचा और उसके बाद जाकर प्रशासन जागा, लेकिन निगम की टीम द्वारा इमारत को सीज किया जाता और देर महज खानापूर्ति के लिए निगम के द्वारा बुलडोजर चला दिया जाता। यूडीएच मंत्री खर्रा भी मानते हैं कि शहरी इलाकों में अवैध अतिक्रमण हो रहा है। उनके साथ भी हमारे संवाददाता ने बात की है, वो भी सुनवाएंगे। और उससे पहले हमारे Jaipur के संवाददाता बाल वीरेंद्र सिंह शेखावत की ये रिपोर्ट देखिए।
राजधानी Jaipur में लगातार अवैध बहुमंजिला इमारतें बन रही है, लेकिन जब स्थानीय लोगों के द्वारा इन बहुमंजिला इमारतों को लेकर शिकायत दर्ज करवाई जाती है तो नगर निगम और JDA के द्वारा इसी तरीके के जो नोटिस हैं वो जारी किए जाते हैं, लेकिन शिकायतों का निस्तारण केवल कागजों तक सीमित रहता है। मैं अब इस वक्त बॉम्बे हॉस्पिटल के जस्ट सामने खड़ा हूं, आप देख सकते हैं ये बॉम्बे हॉस्पिटल की जस्ट सामने की रोड है और इसके सामने आप देखेंगे कि बहुमंजिला इमारत जो कि JDA के जो कह सकते हैं कि जो JDA हैं उनके द्वारा यहाँ पे JDA के अंदर शिकायत भी दर्ज करवाई गई, लेकिन अभी भी शिकायत के बावजूद भी ये बहुमंजिला इमारत जो कि JDA के जो सुरक्षा के जो मानक होते हैं, नगर निगम के जो मानक होते हैं, उन मानकों के अनुरूप बिल्कुल भी उनका जो कह सकते हैं कि दरकिनार किया जा रहा है और जो सुरक्षा के लिहाज से जिन नियमों का पालन करना चाहिए उन नियमों की साफ तौर पे धज्जियां उड़ाई जा रही है। वहीं अगर बात की जाए जिस तरीके से Jaipur के वार्ड नंबर बयालीस के अंदर एक अवैध जो बहुमंजिला इमारत बन रही थी, जिसके अंदर एक गाय के मरे होने की सूचना पर कल बवाल हुआ था और उसके बाद नगर निगम और JDA हैं वो हरकत में आए और उसके बाद उसके ऊपर बुलडोजर चलाया गया। लेकिन ये सोचने वाली बात है कि जिस तरीके से राजधानी के अंदर लगातार जो अवैध निर्माण की जो कह सकते हैं कि जो भवन बन रहे हैं वो किसकी श्रेय में बन रहे हैं, सबसे बड़ा सवाल यही है। स्थानीय लोगों का यही कहना है कि इनके ऊपर इनकी जो अवैध निर्माण होते हैं उनकी लिखित में JDA और नगर निगम के अधिकारियों को शिकायत दर्ज की जाती है, लेकिन सांत्वना के तौर पे उन्हें इसी तरीके की जो लेटर हैं वो जारी किए जाते हैं और उसके ऊपर तीन से चार दिन के बाद कार्रवाई करने की यहाँ पे जो कह सकते हैं कि परिवादी को कहा जाता है। लेकिन जो बहुमंजिला इमारतें हैं जो नियमों के विरुद्ध जाकर बनाई जा रही हैं वो धड़ल्ले से बनाई जा रही है। Jaipur से कैमरामैन जसराज के साथ वीरेंद्र सिंह शेखावत, एनडीटीवी।
तो ये तस, ये रिपोर्ट आपने देखी हमारे संवाददाता की और तस्वीरें हम आपको लगातार दिखा रहे हैं। बॉम्बे हॉस्पिटल के सामने अवैध निर्माण, इससे पहले एक हॉस्पिटल की जमीन आवंटन को लेकर के विवाद, ये जोन नंबर नौ की तस्वीरें हैं बॉम्बे हॉस्पिटल के सामने, जहां हमारे संवाददाता बाल वीरेंद्र शेखावत ने खबर कवर करी। इससे पहले हम आपको सोमू आनंद हमारे संवाददाता उनकी खबर दिखा रहे थे, जिसमें एक अस्पताल की ज़मीन को लेकर के विवाद मचा हुआ था, उसका उन्होंने पूरा कवर किया और पट्टों के वितरण में भी कई बार गड़बड़ियों की शिकायत देखने को लगातार मिल रही है। और ऐसे में कावंटिया अस्पताल का मैं जिक्र कर रहा था। कावंटिया अस्पताल की ज़मीन एक निजी अस्पताल को देने का मामला हो, चाहे बॉम्बे हॉस्पिटल के सामने बन रही ये बहुमंजिला इमारत, यूडीएच मंत्री जाबर सिंह खर्रा भी ये मानते हैं कि भाई इस तरह की चीज़ें हो रही हैं, शहरी इलाकों में अवैध निर्माण हो रहा है। उनका कहना है कि सरकारी प्रयास के साथ साथ थोड़ी जन जागृति होगी तो अतिक्रमण हटाने में और ज़्यादा सफलता मिलेगी। इस पूरे विषय पर एनडीटीवी के सवालों पर क्या कुछ कहा यूडीएच मंत्री जाबर सिंह खर्रा ने, सुनवाते हैं।
मुझे ये स्वीकार करने में कहीं कोई संकोच नहीं है। अब उसमें दो बातें हैं। सरकारी प्रयास के साथ साथ थोड़ी सी अगर जन जागृति भी होगी तो हमें अतिक्रमण हटाने में और अतिक्रमण रोकने में ज्यादा सफलता मिलेगी। और मुझे ये बताने में भी कोई संकोच नहीं है कि अतिक्रमण की मानसिकता और अतिक्रमण के खिलाफत की मानसिकता, जो लोग अतिक्रमण की खिलाफत करने आते हैं, जब हम हमारा दस्ता अतिक्रमण, हमारा कोई भी विभाग, नगर पालिका, नगर परिषद, JDA, नगर निगम अतिक्रमण हटाने जाता है तो जो विरोध करने आते हैं उसका कुछ हिस्सा उस समय अतिक्रमण हटाने का विरोध करने भी आ जाता है, और जब अतिक्रमण हट जाता है तो तीसरी बार वो धन्यवाद देने भी आ जाते हैं। तो अब ये तो जो आम जन की मानसिकता है वो हम थोड़ा सा सबसे यही अपेक्षा करेंगे, प्रार्थना करेंगे कि वो मानसिकता को बदलें और सरकारी संपत्ति को, सार्वजनिक संपत्ति को अपनी निजी संपत्ति मानकर उसके पहरेदार के रूप में उसकी सुरक्षा करने में सरकार की मदद करें।